हेलो फ्रेंड्स, आप सबका कक्षा नौ विज्ञान विषय के अध्याय नौ में हार्दिक स्वागत है। इस चैप्टर की ऑलरेडी तीन क्लासेस हो चुकी है और आज हमारी चौथी क्लास है, जिसमें हम गति के तीसरे नियम की चर्चा करेंगे, जिसे क्रिया प्रतिक्रिया का नियम भी कहा जाता है। तो बाकी क्लासेस को आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन से या फिर चैनल की प्लेलिस्ट पर जाकर आराम से देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। बात कर रहे हैं हम न्यूटन की गति के तीसरे नियम या क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। जैसा नाम से पता चल रहा है, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम, इसी के अनुसार यह नियम भी वर्णित है। तो चलिए पढ़ते हैं। तो न्यूटन की गति के तीसरे नियम के अनुसार जब एक वस्तु दूसरी वस्तु पर क्या लगाती है, बल लगाती है। जब एक वस्तु दूसरी वस्तु पर बल लगाती है तो दूसरी वस्तु द्वारा भी पहली वस्तु पर तात्क्षणिक बल लगाया जाता है। जब एक वस्तु दूसरी वस्तु पर बल लगाती है तो दूसरी वस्तु के द्वारा भी उस वस्तु पर उतना ही बल उसी समय लगाया जाता है। और ये दोनों बल परिमाण में कैसे होते हैं, सदैव समान। जैसे ए अगर बी पे 10 न्यूटन का बल लगा रहा है तो बी भी ए पर 10 न्यूटन का बल ही लगाएगा, लेकिन दिशा क्या होती है, विपरीत होती है। जैसे ए इस दिशा में बल लगा रहा है तो बी इस दिशा में बल लगाएगा। यही क्या है, न्यूटन की गति का तीसरा नियम है कि जब भी एक वस्तु दूसरी वस्तु पर बल लगाती है तो दूसरी वस्तु द्वारा भी उस पहली वस्तु पर बल लगाया जाता है, जो परिमाण में समान होता है, लेकिन उन दोनों बलों की दिशा कैसी होती है, विपरीत होती है। इसका मतलब यह है कि यहाँ पर जो बल है वो सदैव युगल रूप में होते हैं। इसमें होते हैं युगल रूप में, यानी एक जोड़े के रूप में होते हैं। ये बल कभी भी एक वस्तु पर कार्य नहीं करते, बल्कि दो अलग-अलग वस्तुओं पर कार्य करते हैं। जैसे ए के द्वारा लगने वाला बल बी पर कार्य कर रहा था तो बी के द्वारा लगने वाला बल किस पर कार्य करेगा, ए पर। तो यहाँ पर बल सदैव युगल रूप में होते हैं, ये दोनों ही अलग-अलग वस्तुओं पर कार्य करते हैं। चलिए, जैसा आपके सामने चित्र दिया हुआ है, एक व्यक्ति अपने बल से एक बक्से को आगे बढ़ाने की ओर कोशिश कर रहा है, तो इस व्यक्ति के द्वारा अपने हाथों से लगने वाला जो बल है वो इस दिशा में लगेगा बक्से पर, जिसे क्या कहा गया है, क्रिया बल, जो उस क्रिया को, बक्से को आगे खिसकाने के लिए जरूरी है। तो इसे हम कौन सा बल कहेंगे, क्रिया बल। दूसरा, इस बक्से के द्वारा भी या इस व्यक्ति के शरीर के द्वारा भी इस जो बक्सा है, इस बक्से के द्वारा व्यक्ति के शरीर पर पीछे की ओर क्या लगेगा? एक प्रतिक्रिया बल लगेगा। क्या लगेगा? प्रतिक्रिया बल लगेगा। ठीक है, तो यहाँ पर दो वस्तुएं हैं, एक व्यक्ति है और एक बक्सा है। व्यक्ति के द्वारा बक्से पर बल लगाया जा रहा है और बक्से के द्वारा व्यक्ति पर प्रतिक्रिया बल लगाया जा रहा है। इसी कारण इस नियम को क्रिया प्रतिक्रिया का नियम भी कहा जाता है। इसी को हम दूसरे शब्दों में कैसे कह सकते हैं? तो किसी भी क्रिया के लिए हम कुछ भी कार्य कर रहे हैं, ठीक उसके समान जो हम क्रिया कर रहे हैं उसके लिए हम जो बल लगा रहे हैं ठीक उसके समान किंतु विपरीत दिशा में सदैव क्या होती है? प्रतिक्रिया होती है। ठीक है, किसी भी क्रिया के ठीक उसके समान किंतु विपरीत दिशा में क्या होती है? उसके खिलाफ प्रतिक्रिया होती है। यद्यपि यह अवश्य याद रखना चाहिए कि क्रिया और प्रतिक्रिया बल सदैव दो अलग-अलग वस्तुओं पर कार्य करते हैं, ये कभी भी एक वस्तु पर कार्य नहीं करते हैं। ठीक है, ये आपको हमेशा ध्यान रखना है। चलिए, यही चित्र लिखा हुआ है कि देखो क्रिया बल किस पर कार्य कर रहा है। ये व्यक्ति के द्वारा बक्से पर लगाया जाना बल है और ये बक्से पर कार्य कर रहा है, और प्रतिक्रिया बल बक्से के द्वारा व्यक्ति पर लगाया जाने वाला बल है और ये किस पर कार्य कर रहा है? व्यक्ति पर कार्य कर रहा है। तो दोनों बल हमेशा अलग-अलग वस्तुओं पर कार्य करते हैं, एक क्रिया बल एक पहली वस्तु पर और दूसरी वस्तु पर प्रतिक्रिया बल। ठीक है, चलिए कुछ उदाहरणों की चर्चा करते हैं। जैसे जमीन पर व्यक्ति या जानवर का चलना, कैसे चल पाते हैं? जब हम अपने पैरों की सहायता से पीछे की ओर धक्का देते हैं या पीछे की ओर बल लगाते हैं तो पृथ्वी उतना ही हमें आगे की ओर क्या लगाती है? प्रतिक्रिया बल लगाती है, और इसी कारण हम आगे की ओर बढ़ पाते हैं। इसी तरह नाव खेना, एक नाविक अपने नाव खेने वाले यंत्र से पानी में पीछे की ओर बल लगाता है और इसी कारण पानी के द्वारा उस पर प्रतिक्रिया बल लगता है और नाव आगे की ओर चलने लगती है। फिर नाव से उतरते समय नाव पीछे चली जाती है। क्यों? क्योंकि व्यक्ति क्या करता है, अपने शरीर को आगे की ओर बल लगाता है तो नाव द्वारा उस पर कौन सा लगता है बल? पीछे की ओर बल लगता है। इसी कारण से जब नाव से उतरता है व्यक्ति तो व्यक्ति के पैरों द्वारा किस पर, नाव पर जो प्रतिक्रिया बल लगाया जाता है वो प्रतिक्रिया बल नाव को पीछे की ओर धकेल देता है और नाव के द्वारा व्यक्ति पर जो आगे की ओर बल लगाया जाता है इसके कारण व्यक्ति नाव से क्या हो पाता है, कूद पाता है या उतर पाता है। फिर बंदूक का प्रतिक्षेप करना, आप सबने देखा होगा बंदूक, तो बंदूक से जब गोली छोड़ी जाती है तो जैसे ही गोली आगे की ओर जाती है तो बंदूक से पीछे की ओर झटका लगता है कि बंदूक के द्वारा गोली पर जो क्रिया बल लगाया गया था उसके विपक्ष में उस बंदूक के द्वारा भी क्या किया जाएगा, प्रतिक्रिया बल लगाया जाएगा और उसी प्रतिक्रिया बल के कारण हमें झटके का अनुभव होता है। ठीक उसी तरह घोड़े द्वारा घोड़ा गाड़ी को खींचना, तो घोड़े के पैरों के द्वारा पीछे की ओर बल लगाया जाता है जिसके कारण जो घोड़ा गाड़ी है उसके द्वारा प्रतिक्रिया बल आगे की ओर लगाया जाता है और इसी कारण वो आगे की ओर बढ़ पाती है।
ठीक, चलिए इन उदाहरणों की हम बारी बारी से अब चर्चा करते हैं। देखो पहला आपके सामने उदाहरण लिखा हुआ है, यहाँ पर समझ लीजिए कुछ दृढ़ चीज है और उससे एक स्प्रिंग को बांध दिया गया है। जब आप स्प्रिंग को इस दिशा में खींचोगे तो स्प्रिंग कुछ देर खींचने के बाद पुनः जैसे ही आप छोड़ दोगे तो ये पुनः इस दिशा में आ पाएगी। ठीक है, तो यानी जैसे आप स्प्रिंग को खींचने के लिए इस तरफ बल लगा रहे हो तो उसी तरह स्प्रिंग भी इस तरफ क्या कर रही है, प्रतिक्रिया बल लगा रही है। तो क्रिया और प्रतिक्रिया बल दोनों ही समान होते हैं और कैसे होते हैं, विपरीत दिशा में होते हैं। कि अगर आप इस तरफ बल लगा रहे हो तो स्प्रिंग किस तरफ बल लगाएगी, इस तरफ बल लगाएगी। दूसरा उदाहरण बंदूक वाला। तो देखो बंदूक से गोली छोड़ने की अवस्था में बंदूक द्वारा गोली पर आगे की ओर बल लगाया जाता है, जिसके कारण गोली क्या होती है, आगे की ओर एक समान परंतु सॉरी जिसके कारण गोली क्या होती है, आगे की ओर बहुत ही तेज वेग के साथ गति करती है। इसी घटना के विपरीत जो गोली है वो गोली भी बंदूक पर एक समान, जितना बंदूक ने गोली पर बल लगाया था उतना का उतना गोली किस पर बल लगाएगी, बंदूक पर, किंतु विपरीत दिशा में क्या लगाती है, प्रतिक्रिया बल लगाती है। और इसी कारण से बंदूक पीछे की ओर क्या होती है, प्रतिक्षेपित होती है। देखो यहां से गोली पर लगने वाला बल इस दिशा में है, ठीक है, तो ये कौन सा बल है, ये क्रिया बल है, जिसके परिणाम स्वरूप क्रिया हो रही है। तो इस गोली के द्वारा भी बंदूक पर प्रतिक्रिया के रूप में इस तरफ बल लगाया जाएगा और इसी कारण से बंदूक से गोली छोड़ने के बाद हमें पीछे की ओर क्या लगता है, झटका लगता है, क्योंकि जितना क्रिया बल होगा उतना ही प्रतिक्रिया बल विपरीत दिशा में क्या करेगा, कार्य करेगा। ठीक, चलिए अगला उदाहरण है, एक नाविक द्वारा नाव से आगे के कूदने की ओर स्थिति में कौन सा नियम लगता है, यहां पर भी गति का तीसरा नियम लगता है। क्यों? क्योंकि देखो जब व्यक्ति आगे की ओर कूदेगा तो नाव पर लगने वाला जो प्रतिक्रिया बल है, देखो व्यक्ति आगे की ओर बढ़ रहा है तो क्रिया बल इस तरफ कार्य कर रहा है, ये कौन सा है, एक्शन फोर्स, क्रिया बल। और यहां पर नाव के द्वारा इस पर, ठीक है, कौन सा बल लगेगा, इधर पीछे की ओर, इन पैरों से कौन सा बल लगेगा, इधर इधर प्रतिक्रिया बल लगेगा, तो जिसके कारण नाव क्या होगी, पीछे की ओर धकेलेगी। ठीक है, कौन सा बल लगेगा नाव पर, प्रतिक्रिया बल। और इसी प्रतिक्रिया बल के रेस्पॉन्स में नाव क्या होगी, पीछे की ओर खिसक जाएगी। आए समझ में? देखो इस शरीर से इसके आगे की ओर क्रिया बल लग रहा है, लेकिन पैरों के द्वारा, इस पैर के द्वारा यहाँ पर पीछे की ओर कौन सा बल लगेगा, प्रतिक्रिया बल लगेगा। ठीक, चलिए अगला उदाहरण है ये घोड़े का, कि जब घोड़े के द्वारा घोड़ा गाड़ी को खींचा जाता है तो देखो यहाँ पर घोड़े के पैरों के द्वारा जो बल है वो इस दिशा में लगाया जाएगा, जमीन को पीछे की ओर धकेला धकेलने की कोशिश की जाएगी, लेकिन इस रथ के द्वारा उस पर कौन सा बल, प्रतिक्रिया बल आगे की ओर लगाया जाएगा। इसके द्वारा, इस घोड़े के द्वारा किस पर? पृथ्वी पर प्रतिक्रिया बल, क्रिया बल लगाया जाएगा घोड़े गाड़ी को खींचने के लिए। तो इस घोड़ा गाड़ी के द्वारा भी इस पर कौन सा बल लगेगा? प्रतिक्रिया बल, जिसके कारण ये घोड़ा गाड़ी आगे की ओर चल पाएगी। आया समझ में? तो उम्मीद करता हूं ये सारे उदाहरण आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। तो आपको इतना याद रखना है कि न्यूटन की गति का जो तीसरा नियम है उसे क्रिया प्रतिक्रिया का नियम भी कहा जाता है। इस नियम के अनुसार जब एक वस्तु दूसरी वस्तु पर बल लगाती है तो दूसरी वस्तु के द्वारा भी पहली वस्तु पर प्रतिक्रिया के रूप में समान किंतु विपरीत दिशा में बल लगाया जाता है। ठीक इसी कारण इसे क्रिया प्रतिक्रिया का नियम भी कहा जाता है। उम्मीद करता हूं सारे उदाहरण आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। तो क्लास देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। अगर आपको क्लास पसंद आई है तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दें।